नमस्ते बच्चों। बच्चों, मैं आप लोगों से एक पहेली पूछती हूँ। आप लोग मुझे उस पहेली का उत्तर बताना। पहेली तो आपको बूझना ही है। हरी थी मन भरी थी, लाल मोती जड़ी थी, राजा जी के बाग में दोशाला ओढ़े खड़ी थी। तो इसका अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ होगा एक ऐसी चीज़ है जो हरी भरी थी और उसके अंदर मोतियों की लड़ी भी जड़ी है। राजा जी के बाग में वो शाल ओढ़कर खड़ी है। तो बच्चों, वो कौन सी चीज़ हो सकती है? हाँ, बिल्कुल सही, वो है भुट्टा। भुट्टे के अंदर मोतियों की लड़ी जैसे उसके बीज लगे रहते हैं। भुट्टे का छिलका ऊपर से शाल ओढ़े जैसे दिखाई देता है। तो आपको पता है बच्चों, इस पहेली को किसने लिखा है? इस पहेली को अमीर खुसरो जी ने लिखा है। अमीर खुसरो एक बहुत बड़े कवि थे। उन्होंने बहुत सी कविताएं लिखी हैं, बहुत सारे वाद्य यंत्र भी बनाए हैं, बहुत सारी पहेलियों की रचना की है। अमीर खुसरो की पहेलियाँ बहुत ही प्रसिद्ध रही हैं। तो बच्चों, आज हम कक्षा चौथी के पाठ बीस अमीर खुसरो की पहेलियाँ पढ़ेंगे। आज से लगभग 700 वर्ष पहले भारत में गुलाम वंश का एक बादशाह था, बलबन। उसके समय में ही दिल्ली में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया नाम के एक संत थे। उनका एक आठ वर्ष का प्यारा शिष्य था, अमीर खुसरो। यह अमीर खुसरो का चित्र है। खुसरो बड़ा होकर अपनी बुद्धिमत्ता के बल पर बलबन का राज दरबारी बना। खुसरो अरबी, फारसी, तुर्की और हिंदी के विद्वान थे। उन्हें संस्कृत भाषा का भी थोड़ा ज्ञान था। उन्होंने फारसी में तो बहुत श्रेष्ठ रचनाएं की, हिंदी में भी अनेक पुस्तकें लिखी। खुसरो एक अच्छे संगीतज्ञ भी थे। कहा जाता है कि सितार का आविष्कार खुसरो ने ही किया था। खुसरो इसलिए भी प्रसिद्ध हैं कि हिंदी की खड़ी बोली में कविता लिखने वाले वे सर्वप्रथम कवि माने जाते हैं। यहाँ उनकी कुछ चुनी हुई पहेलियाँ दी जा रही हैं, इन्हें पढ़ो और बूझो। तो पहली पहेली है, धूपों में वह पैदा होवे, छाँव देख मुरझाए। एरी सखी मैं तुझसे पूछूं, हवा लगे मर जाए। तो बताओ तो क्या होगा इसका? इस पहेली का उत्तर हाँ, बिल्कुल सही। इस पहेली का उत्तर होगा पसीना। जब बहुत तेज़ धूप होती है तो पसीना बहने लगता है ना, और जैसे ही हम किसी पेड़ की छांव में या पंखे में बैठते हैं तो वो मुरझा जाता है, है ना। हवा हमको लगी यानी हमारा पसीना सूखा। अब दूसरी पहेली है, एक नारी के हैं दो बालक, दोनों एक ही रंग, एक फिरे एक ठाढ़ा रहे, फिर भी दोनों संग। क्या हो सकता है इस पहेली का उत्तर? हाँ, बिल्कुल सही। इस पहेली का उत्तर है चक्की। पुराने समय में हमारे जो दादी और नानी लोग थे, उन लोग चक्की से ही आटा पीसा करते थे। तो बच्चों, चक्की के दो पार्ट होते हैं। एक जो नीचे वाला रहता है वो बिल्कुल खड़ा रहता है, और जो ऊपर वाला रहता है उसको घुमाते रहते हैं, तभी तो आटा पीसता है या दाल दरते हैं, है ना। दोनों एक जैसे ही दिखते हैं, लेकिन दोनों के काम अलग-अलग हैं। तो इस पहेली का उत्तर है चक्की। अब अगली पहेली देखते हैं। आदि कटे तो सबको पाले, मध्य कटे तो सबको मारे, अंत कटे से सबको मीठा, खुसरोवा को आंखों दीटा। थोड़ा सा दिमाग लगाओ बच्चों, इस पहेली का क्या उत्तर होगा? बिल्कुल सही, इस पहेली का उत्तर है काजल। देखो, काजल के अगर आप अक्षरों को काटो, पहला अक्षर अगर हटा दोगे तो क्या होगा? जल। जल ज़रूरी है ना जीवन के लिए, तो सबको जल, जल से सबका पालन हो रहा है। अब मध्य कटे तो क्या हो जाएगा? काल। काल का अर्थ क्या होता है? काल का अर्थ जब मृत्यु होती है, है ना, तो मर जाता है इंसान। और अंत कटे यानी जब देखो गौर से, का ज ल, अगर ल हट गया तो क्या हुआ? काज। तो का, काज का अर्थ क्या होता है? कर्म। काम करने से सभी को अच्छा लगता है, मीठा रहता है, है ना। और जब तीनों एक साथ रहते हैं काजल, तो उसका, उसको कहाँ लगाते हैं? आँखों में। तो इसका उत्तर क्या हुआ? काजल। अब अगली पहेली को देखते हैं। एक कहानी मैं कहूँ, तू सुन ले मेरे पूत, बिना परों के वह उड़ गया, बाँध गले में सूत। क्या होगा इसका अर्थ? इस पहेली का उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, पतंग। पतंग के पर तो होते नहीं हैं, लेकिन फिर भी वो उड़ती है ना, और उसको उड़ाने में कौन सहायक रहता है? रस्सी, धागा, सूत यानी धागा। तो वो धागे के सहारे आसमान में उड़ते रहती है। तो इस पहेली का उत्तर है पतंग। अगली पहेली है, सावन भादो बहुत चलत है, माघ पूस में थोरी, अमीर खुसरो यो कहें तू बूझ पहेली मोरी। तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, क्या होगा इस पहेली का उत्तर? बिल्कुल सही, इस पहेली का उत्तर है नाली या नाला।
सावन या भादों में नाली या नाले में पानी तेज चलता है।
और माघ पूस में बहुत धीमी गति में चलते हैं। और इस पहेली में मोरी शब्द का यहाँ पर उल्लेख हुआ है, तो मोरी का अर्थ होता है नाली या नाला। तो इस पहेली का उत्तर है नाली या नाला। अब हम अगली पहेली देखते हैं। बीसों का सिर काट लिया, ना मारा ना खून किया। सोचो तो। हाँ, बिल्कुल सही। हमारे जो हाथ की उंगलियां हैं ये कितनी हैं? बीस है ना, और इनमें जो नखून हैं, तो इन नखूनों को अगर काटो तो ना खून निकलता ना ये मरते और बढ़ते चले जाते हैं। तो इस पहेली का उत्तर क्या हुआ? बिल्कुल सही, नाखून। अब अगली पहेली देखते हैं। जल जल चलती बस्ती गांव, बस्ती में ना वाका ठाव, खुसरो ने दिया वाका नाव, बूझ अरत नहीं छोड़ो गांव। अब इस पहेली का उत्तर क्या होगा? जल जल चलती यानी ये जो चीज़ है ये पानी में चलने वाली है। पानी में क्या चलती है? इसी पहेली में दिया है इसका उत्तर, गौर से पढ़ो। हाँ, बिल्कुल सही, नाव। इस पहेली का उत्तर है नाव। अब अगली पहेली देखते हैं। घूम घमेला लहंगा पहने, एक पांव से रहे खड़ी, आठ हाथ हैं उस नारी के, सूरत उसकी लगे परी। सोचो तो क्या होगा इसका उत्तर?
बिल्कुल सही, छाता। आपने छाता को गौर से देखा है? ये जो छाता रहता है ये लहंगे की घेर की तरह रहता है और इसमें जो छड़ी लगी होती है वो पैर की तरह, जैसे उसका एक पैर खड़ा है उस तरीके से। और इसमें जो तीलियां लगी होती हैं, आठ तीलियां, वो हाथ की तरह नज़र आती हैं। और छाता दिखने में बहुत सुंदर भी दिखता है, तो परी जैसा दिखाई दे रहा है, है ना? तो इस पहेली का उत्तर है छाता या छतरी, है ना? अब अगली पहेली देखते हैं। एक थाल मोती से भरा, सबके सिर पर औंधा धरा, चारों ओर वो थाली फिरे, मोती उसका एक न गिरे। सोचो तो क्या होगा इसका उत्तर? बिल्कुल सही, तारे। आसमान में जो तारे रहते हैं ना, तो जो आसमान है वो एक थाली की तरह दिखाई देता है और जो उसमें तारे रहते हैं वो मोती की तरह चमकते नज़र आते हैं। और ये जो थाल है ये ऊपर से औंधा रखा हुआ है और चारों तरफ ये घूमते रहता है, लेकिन फिर भी तारे ज़मीन पर नहीं गिरते, है ना? तो जो मोती हैं वो एक भी नहीं गिरते। तो इस पहेली का उत्तर है आसमान और तारे। अच्छा बच्चों, तो अभी आपने अमीर खुसरो की पहेलियाँ देखी, अच्छी लगी ना? अच्छा बच्चों, अब इस पाठ से संबंधित कुछ अभ्यास कार्य हम करते हैं, है ना? तो पहला प्रश्न है यहाँ, वह कौन सी चीज़ है जो धूप में पैदा होती है लेकिन हवा लगते ही मर जाती है? उत्तर है, वह चीज़ पसीना है जो धूप में पैदा होती है लेकिन हवा लगते ही मर जाती है। अगला प्रश्न है, चक्की के कितने पार्ट होते हैं? अभी पहली पूछी थी ना मैंने इससे संबंधित। चक्की के दो पार्ट होते हैं। अगला प्रश्न है, मोरी यानी नाली पूस माह के महीनों में धीमी और कम क्यों चलती है? तो इसका उत्तर है, मोरी या नाली पूस माह के महीने में धीमी इसलिए चलती है क्योंकि इन महीनों में बारिश कम होती है।
अगला प्रश्न है, इस पाठ में निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग हुआ है। छांव, थाड़ा और औंधा। इन शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करो। तो यहाँ हमने उत्तर में दो खंड बनाए हैं, एक में हमने शब्द लिखा है और एक में हमने शब्दों का वाक्यों में प्रयोग किया है। तो छांव, छांव का हम वाक्य में प्रयोग किए हैं, मोहन पेड़ की छांव में बैठा था। अगला है थाड़ा। तो इसका वाक्य बनेगा, चक्की के दो पार्ट में एक थाड़ा रहे और एक घूमते फिरे। अगला है औंधा। इसका वाक्य में प्रयोग है, घमेला औंधा रखा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के मानक रूप लिखो। यहाँ पर शब्द हैं वाकी, ठाव, थोरी, बस्ती। तो यहाँ भी हमने उत्तर में दो खंड बनाए हैं, एक में शब्द और दूसरे में मानक रूप। तो यहाँ शब्द में पहला शब्द है वाकी। तो वाकी का मानक रूप क्या होगा? उसका। ठाव, ठाव का मानक रूप है जगह। थोरी, थोरी का मानक रूप होता है थोड़ी। बस्ती, तो बस्ती का मानक रूप है बस्ती। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ी में पहेली को क्या कहते हैं? छत्तीसगढ़ी बोली की दो पहेलियां लिखो। तो क्या कहते हैं, मालूम है ना आप लोगों को? ठीक है, यहाँ उत्तर भी हमने दिया है। छत्तीसगढ़ी में पहेली को जनौला कहते हैं। छत्तीसगढ़ी बोली की दो पहेलियां हैं यहाँ। पहली पहेली है, लाल नरियर के हरियर बूझ, नहीं जानस्ते तोर ददा ला पूछ। क्या होगा सोचो तो। लाल नरियर और हरियर बूझ यानी तरबूज या कलिंदर, है ना। ऊपर हरा रहता है और अंदर क्या रहता है? लाल रहता है ना। तो इसका उत्तर है तरबूज या कलिंदर। अब अगली पहेली, ऊपर पचरी नीचे पचरी, बीच में मोंगरी मछली। तो इसका उत्तर क्या होगा?
जीभ या जबान, है ना? क्यों? ऊपर तालू, नीचे, है ना, दोनों के बीच में ये जो है वो मोगरी मछली। ठीक है, तो इसका उत्तर है जीभ। अच्छा बच्चों, अभी हमने अभ्यास कार्य किया है। अब मैं आप लोगों को ये गृह कार्य दे रही हूँ, इसे आपको घर से करके लाना है। ठीक है, पहला प्रश्न है, इस पाठ में छतरी के कितने पांव और कितने हाथ हैं? अगला प्रश्न है, सूरत उसकी लगे परी। इस पहेली में परी के समान सूरत की बात कही गई है। सोच कर लिखो कि परी की सूरत में क्या खास बात रहती है। अगला प्रश्न है, अपने बड़े बुजुर्गों से पूछकर छत्तीसगढ़ी जनौला एकत्र कर लिखो। अंतिम प्रश्न है, अमीर खुसरो की तरह अन्य कवियों की पहेलियों को एकत्र कर लिखो। तो बच्चों, ये आप लोगों को काम घर से करके लाना है। अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।